करणाटका चुनाओ में बीरेस ने कॉंग्रेस की जम कर मदद की थी और अबस चुनाओ में कॉंग्रेस अपना कर्ज उतार रही है क्योंकि करणाटक में भरपूर खजाना ये तिलंगना की जन्ता से लूटा हुआ माल करना टका में कॉंग्रेस को दे दिया गया ताकि वहां कॉंग्रेस जिल जाए फिर उसको मिल करके तेलंगना में जिल जाए ये बियारेस खेल करती है भाई मैं आज पहली बार एक रहत से खोलने जा रहा हूँ खोल दो सच बता दो बता दो पहले कमी नहीं बताया, आज बता देता हूँ और मेरे पत्रकार मेत्रों से भी कहता हूँ जाँच करवा लेना शत प्रतिशत सच्चाई बताने आया हूँ मैं आज जब हाइदराबाद मुंसिपल कार्परिशन का इलेक्शन हुआ भारतिय जन्ता पार्टी चालिस पैतालिस सीटे जीत करके आगई 48 किसी को बहुमत नहीं मिला KCR को सपोर्ट की जरुवत थे और आपने देखा होगा हाइदराबाद कोर्परिशन के चुनाव के पहले वो एरपोर्ट में पूरी फोज लेकर के मेरा स्वागत करने के लिए आते थे बड़िया बड़िया माला पहनाते थे बहुत सम्मान करते थे याद है ना फिर क्या हुआ भै अचानक मन दो गए अचानक इतना गुसा क्यों निकल रहा है इसका कारण ये है कि हाइदराबाद के चुनाव के बाद ये भी तारिक चेक कर ले मिडिया वाले वो दिल्ली मुझे मिलने आये बहुत बड़िया मुझे शाल उड़ाई बहुत मुझे आदर किया और इतना प्यार दिखाया इतना प्यार दिखाया यह केसी आर के केरेक्टर में नहीं है और फिर मुझे कहने लगे कि आपके नित्रुतों में देश प्रगति कर रहा है हम भी NDA का हिस्सा बनना चाहते हैं आप हमें NDA में शामिल कर दीजिए मैंने का आगे क्या बोले है यदराबाद में मुंसिपाल कॉरपरेशन में हमारी मदद कर दीजिए पधार को कह आपके कारणा में ऐसे है मोधी आपके साथ जुड़ नहीं सकता है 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 यदराबाद में हमें विपक्ष में बैठना पड़ेगा तो बैठेंगे के सियार की सरकार हमारे कार करताओं पर जुल्म करेगी तो जुल्म सहेंगे लेकिन हम तेलंगणा की जनता से दगान नहीं कर सकते हैं कि बले तेलंगना की जंता ने हैद्राबाद में हमें पूर्ण बहुमत दे दिया लेकिन 48 सिड़ भी तेलंगना का भाग्य बदलने की शुरुवात है और माने उनसे हर प्रकार से मदद करने का इनकार कर दिया उनको एंडिय में एंट्री देने से इनकार कर दिया उसके बार उनका दिमाग फटका फिर तो वो भाती भाती से दूर भागने रहे मैं प्रस्टाचार के सवाल पूझने लगा फिर एक बार दुबारा आये वो मुझे कह रहे हैं कि मोदी जी मैंने बहुत काम कर लिया अब मैं सारा कारोबार के टी आर को दे देना चाहता हूं मैं एक बार के टी आर को भेजूंगा आप जरा उसको आशिरवाद दे देना यह उन्होंने मुझे कहा मैंने कहा केस यार यह लोक तंत्र है तुम कौन होते हो बेटे को राजगा दी दे तुम राजा मह और आजओ हो क्या कि तुम राजा महार आजओ क्या अरट कि जनता ताय करेगी किसको बिठाना है किसको नहीं बिठाना है कि बाज बहुत दिन आखरी था उसके बाद कि एक बार भी वो मेरे से आखे नहीं मिला पा रहे हैं कि मेरा पढ़्चाया भी देखने की इमत नहीं बची उनकी आप देखा अभी मैं सरकारी कारकम करके आया कोई प्रस्टाचारी मेरे बगल में बैट करके मेरा ताप सहन नहीं कर सकता है इसलिए भाग रहे हैं